भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी ने लाल किले से अपने दसवें स्वतंत्रता दिवस संबोधन में नब्बे मिनट चौंतीस सेकंड का भाषण दिया। भाषण देने में तो हमारे प्रधानमंत्री जी महान हैं ही। मोदी जी सतहत्तर सालों के देश के इतिहास में आज तक औसत रूप से सबसे ज्यादा लंबा स्वतंत्रता दिवस भाषण देने वाले भारत के प्रधानमंत्री हैं। इतिहास इसके लिए उन्हें हमेशा याद करेगा, लेकिन इतिहास उन्हें इस बात के लिए भी खूब याद करेगा कि जितना उन्होंने लाल किले के प्राचीर से खड़ा होकर के लंबा लंबा भाषण दिया है, उतना ही इन्होंने इस प्राचीर से लंबा लंबा झूठ भी बोला है। News Hunters के आज के चीरफाड़ में हम प्रधानमंत्री के भाषण के पांच सबसे बड़े झूठ का चीरफाड़ करेंगे। पहला झूठ, मोदी जी ने अपने भाषण की शुरुआत में ही दावा किया कि दुनिया में कोई भी रेटिंग एजेंसी होगी भारत का गौरव कर रही है। खुद सुन लीजिए आप।
दुनिया की कोई भी रेटिंग एजेंसी होगी वो भारत का गौरव कर रही है। दुनिया की कोई भी रेटिंग एजेंसी होगी वो भारत का गौरव कर रही है।
अब ये देखिए, प्रेस फ्रीडम रैंकिंग यानी कि आर एस एफ में दो हज़ार सोलह तक भारत का रैंक एक सौ तैंतीसवां हुआ करता था और दो हज़ार इक्कीस तक आते आते भारत का रैंक एक सौ पचासवें स्थान तक लुढ़क गया। कुछ और रैंकिंग जान लीजिए इस विश्व गुरु के बारे में। Economic Economist Intelligence Unit Democracy Index में यानी कि भारत कितना लोकतांत्रिक है, इसमें भारत का रैंक दो हज़ार चौदह में सत्ताईसवां हुआ करता था, जो दो हज़ार बीस में लुढ़क करके तिरपनवां हो गया। इसी तरह से हंगर इंडेक्स में तो भारत की स्थिति सिर्फ पिछले एक साल में एक सौ तीसवें नंबर से लुढ़क करके एक सौ तैंतीसवें नंबर पर चली गई। ऐसे ही दुनिया के तीन प्रसिद्ध रेटिंग एजेंसी, जिसमें से Freedom in the World Index, V D E M Index, E I U Democracy Index, यानी कि स्वतंत्रता और लोकतंत्र से संबंधित सर्वाधिक प्रसिद्ध इन तीनों रैंकिंग में भारत की रैंकिंग पिछले कुछ सालों के दौरान बिगड़ी है। जब इन तीनों रैंकिंग में भारत की हालत खराब हुई तो मोदी सरकार ने इन रैंकिंग बनाने वालों के मेथड के ऊपर ही सवाल खड़ा कर दिया और इसके लिए भारत सरकार ने एक लंबा चौड़ा पूरा रिपोर्ट तक जारी कर दिया। शुक्र है इन्हें देशद्रोही नहीं बोला। लेकिन जो अमनेस्टी इंटरनेशनल भारत विकास से संबंधित ऐसे रैंकिंग बनाती थी, मोदी सरकार उसे भारत से ही भगा दिया। ऐसी रैंकिंग बनाने वालों को मोदी सरकार भारत से भगा तो सकती है, लेकिन इन आंकड़ों का क्या करेगी? सिविल लिबर्टी में भारत का स्कोर दो हज़ार पंद्रह तक तैंतालीस हुआ करता था, जो दो हज़ार बाईस में घट के तैंतीस हो गया। इसी तरह से राजनीतिक अधिकार के मामले में भारत का स्कोर दो हज़ार पंद्रह तक पैंतीस हुआ करता था, जो अब तैंतीस हो गया है। इन दोनों मानकों में भारत की इतनी खराब स्थिति इतिहास में सिर्फ दो बार हुआ था। एक उन्नीस सौ पचहत्तर में इंदिरा गांधी के आपातकाल के दौरान और दूसरा जब भारत की अर्थव्यवस्था का उदारीकरण हो रहा था उन्नीस सौ नब्बे के दशक के दौरान।
तब भारत का स्कोर इतना नीचे गिरा था, उसके अलावा कभी नहीं गिरा था। ऐसे ही इस विश्व गुरु के दस और रैंकिंग के बारे में बता देता हूं जिसमें भारत की स्थिति खराब हुई है। Human development index, global hunger index, freedom of religion report, corruption perception index, rule of law index, education expenditure index, world democracy index, economic freedom index, global peace index, global right to information rating, सब में भारत की स्थिति पिछले कुछ वर्षों के दौरान खराब हुई है। और तीन मामलों में तो भारत की रैंकिंग सर्वाधिक खराब हुई है, जिसमें से एक है ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट, दूसरा है ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स और तीसरा है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स। यानी कि महिला न्याय, मानव विकास और मीडिया की स्वतंत्रता के मामले में भारत की स्थिति सर्वाधिक खराब हुई है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स यानी कि भुखमरी के रैंकिंग में तो भारत की स्थिति पाकिस्तान और बांग्लादेश जैसे देशों से भी ज्यादा खराब है। ये रैंकिंग में इतना कुछ बताने के लिए है आपके लिए कि हमें एक अलग से वीडियो बनाना पड़ेगा आपके लिए। फिलहाल एक और दूसरा वीडियो देख सकते हैं हमारा, जिसमें हमने कम से कम एक मामले में भारत की नंबर वन रैंकिंग के बारे में बात की है। इंटरनेट बैन करने में हिंदुस्तान नंबर वन पर है। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप देख लीजिएगा। अगले वीडियो में भी भारत के एक अन्य मामले में नंबर वन रैंकिंग के बारे में बताऊंगा आपको, जिसमें मोदी जी पूरी तरह से सोलह आने सच बोल रहे हैं। फिलहाल लौटते हैं झूठ नंबर दो पर। मोदी जी अपने भाषण के दौरान देश में कुल महिला एस एच जी की संख्या बताने में पहले तो कंफ्यूज हो गए, तीन लाख बोल दिए, फिर दो करोड़ पर पहुंच गए, जबकि भारत सरकार की सरकारी डेटा बताती है कि देश में दो करोड़ नहीं बल्कि एक दशमलव दो करोड़ महिला एस एच जी है। खुद देख लीजिए आप, सुन लीजिए मोदी जी को।
आज विमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप हो, मेरी दो लाख दो करोड़ दो करोड़ आज दस करोड़ महिलाएं विमेन सेल्फ हेल्प में जुड़ी जुड़ी हुई है।
देख लिया ना आपने, सुन भी लिया। लेकिन मोदी जी का झूठ इससे भी बड़ा था। मोदी जी का दावा था कि देश के दो करोड़ एस एच जी में से दस करोड़ महिलाएं जुड़ी हुई हैं। अब ये झूठ था या मोदी जी का गणित में थोड़ा ढीलापन, ये तो मोदी जी ही तय करें। लेकिन सब जानते हैं कि एक महिला एस एच जी बनाने में कम से कम दस सदस्य होते हैं और अगर एक एस एच जी में दस महिला होती है तो दो करोड़ एस एच जी में कम से कम बीस करोड़ महिला होनी चाहिए जुड़ी हुई। लेकिन मोदी जी के गणित के अनुसार भारत में सिर्फ दस करोड़ महिलाएं ही एस एच जी से जुड़ी हुई है। इस हिसाब से मोदी जी के एक एस एच जी में अधिकतम सिर्फ पांच सदस्य ही हैं। झूठ नंबर तीन, मोदी जी ने कहा कि पूरी दुनिया में यूरिया खाद तीन हजार रुपये पैकेट में बिक रहा है और हिंदुस्तान में तीन सौ रुपये में बिक रहा है। देखिए कैसे झूठ बोल रहे हैं ये।
जो यूरिया की बैग दुनिया के कुछ बाजारों में तीन हजार में बिकती है, वो यूरिया की बैग मेरे किसानों को तीन सौ में मिले। और इसलिए देश की सरकार दस लाख करोड़ रुपया मेरे किसानों की यूरिया में सब्सिडी दे रहा है।
पहला झूठ कि दुनिया में सबसे सस्ता यूरिया बोलिविया देश में मिलता है, हिंदुस्तान में नहीं। दूसरी बात ये कि ये बात मोदी जी सेम बात अट्ठाईस जुलाई को भी बोल चुके थे। उस समय उन्होंने दुनिया में इस यूरिया का रेट दो हजार रुपये बोला था। पंद्रह दिन के भीतर यानी कि पंद्रह अगस्त आते आते मोदी जी के अनुसार दुनिया में यूरिया का दाम दो हजार से बढ़कर के तीन हजार हो गया, जबकि पिछले कुछ हफ्तों के दौरान अंतर्राष्ट्रीय बाजार में यूरिया के थोक मूल्य की कीमत घटी है। थोड़ा तो कंसिस्टेंसी रखिए मोदी जी, इतना शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस से कैसे काम चलेगा। चलिए, दुनिया में तो दो सौ से अधिक देश है, मोदी जी कितना याद रखेंगे, किस किस देश में कब कब घूम के आए हैं ये तो शायद उन्हें याद रहता नहीं होगा, लेकिन सिर्फ हिंदुस्तान का तो याद रख सकते हैं, वो भी सिर्फ पिछले कुछ सालों का। अब सिर्फ हिंदुस्तान की ही बात कर लेते हैं, सिर्फ हिंदुस्तान के। भारत में दो हज़ार चौदह पंद्रह में यूरिया का दाम दो सौ छिहत्तर रुपये हुआ करता था, जो दो हज़ार तेईस में घट करके दो सौ अड़सठ रुपये रह गया, यानी कि आठ रुपये की गिरावट आई यूरिया के दाम में, जिसके लिए मोदी जी को क्रेडिट तो जरूर मिलना चाहिए देश के किसानों को सस्ता यूरिया उपलब्ध कराने के लिए। लेकिन किसान अपने खेत में सिर्फ यूरिया थोड़ी ना इस्तेमाल करते हैं, और भी तो दूसरे तरह का खाद उर्वरक डालते हैं खेतों में किसान। थोड़ा दूसरे उर्वरकों के दाम को भी देख लीजिए। जो पोटास का दाम दो हज़ार चौदह पंद्रह में पंद्रह रुपये पचास पैसे प्रति किलो हुआ करता था, वो दो हज़ार बाईस में बढ़कर तेईस रुपये पैंसठ पैसे प्रति किलो हो गया। दो हज़ार दस में पोटास का दाम चौबीस रुपये उनचास पैसे था, यानी कि यू पी ए के कार्यकाल में पोटास का दाम घटा था और मोदी जी के कार्यकाल में बढ़ा है। ऐसे ही सल्फर का दाम दो हज़ार चौदह पंद्रह में एक रुपये अड़सठ पैसे प्रति किलोग्राम था, जो दो हज़ार बाईस में बढ़कर के छह रुपये बारह पैसे प्रति किलोग्राम हो गया। दो हज़ार दस में सल्फर का दाम एक रुपये अठहत्तर पैसे था। ऐसे ही फॉस्फेट का दाम दो हज़ार चौदह पंद्रह में अठारह रुपये अड़सठ पैसे प्रति किलोग्राम था, वो दो हज़ार बाईस में छियासठ रुपये तिरानवे पैसे प्रति किलोग्राम हो गया। दो हज़ार दस में भी फॉस्फेट का दाम छब्बीस रुपये अट्ठाईस पैसे था। ऐसे ही नाइट्रोजन का दाम दो हज़ार चौदह पंद्रह में बीस रुपये सतासी पैसे प्रति किलोग्राम हुआ करता था, जो दो हज़ार बाईस में बढ़कर के अंठानवे रुपये दो पैसे प्रति किलोग्राम हो गया। कहने का मतलब है कि यूरिया को छोड़ दे तो बाकी सारे खाद उर्वरक के दाम मोदी जी के कार्यकाल के दौरान बढ़े हैं। अब आइए झूठ नंबर चार पर। मोदी जी ने दावा किया कि उनके पांच साल के कार्यकाल के दौरान हिंदुस्तान में तेरह दशमलव पांच करोड़ लोग गरीबी रेखा से ऊपर आए हैं। झूठ है ये मोदी जी का। पहले सुन लीजिए उनके झूठ को ही।
पांच साल के मेरे एक कार्यकाल में, पांच साल के कार्यकाल में, पांच साल में साढ़े तेरह करोड़ मेरे गरीब भाई बहन गरीबी की जंजीरों को तोड़ करके new middle class middle class के रूप में बाहर आए हैं।
मोदी जी ने ये जो तेरह दशमलव पांच करोड़ का डाटा दिया है वो दो हज़ार ग्यारह से उन्नीस के बीच का है, पिछले पांच साल का नहीं है। मोदी जी के पांच साल का नहीं है। दो हज़ार ग्यारह में हिंदुस्तान में गरीबी दर बाईस दशमलव पांच प्रतिशत हुआ करता था, जो दो हज़ार उन्नीस में घट करके दस दशमलव दो प्रतिशत हो गया, यानी कि ग्यारह दशमलव सात प्रतिशत की गिरावट आई थी, जो कुल गरीबों की संख्या के मामले में तेरह दशमलव पांच करोड़ होता है। यही गरीबी दर दो हज़ार चार में सैंतीस दशमलव दो प्रतिशत हुआ करता था, जो अगले आठ सालों में यानी कि दो हज़ार बारह में घट करके इक्कीस दशमलव नौ प्रतिशत रह गया। यानी कि यू पी ए के आठ सालों के कार्यकाल के दौरान पंद्रह दशमलव तीन प्रतिशत की गिरावट आई थी गरीबी में भारत में। अगले आठ सालों में मोदी जी के कार्यकाल के दौरान ये गिरावट सिर्फ ग्यारह दशमलव सात प्रतिशत रही। यू एन डी पी यानी कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट फंड की रिपोर्ट के अनुसार भारत में दो हज़ार पाँच छह से दो हज़ार पंद्रह सोलह के दौरान सत्ताईस दशमलव एक करोड़ लोग गरीबी रेखा से बाहर आए थे, जो कि मोदी जी के झूठे आंकड़े, यानी कि अगर मोदी जी का वो तेरह दशमलव पांच करोड़ का आंकड़ा को सच भी मान ले तो भी उनसे ज्यादा है। यू पी ए के कार्यकाल के दौरान गरीबी कम करने के आंकड़े से कहीं कम है मोदी जी का आंकड़ा। अब आते हैं मोदी जी के पांचवें और आखिरी सबसे बड़े झूठ पर, झूठ नंबर पांच पर, सस्ते मोबाइल रिचार्ज। मोदी जी ने दावा किया कि उनके कार्यकाल के दौरान मोबाइल रिचार्ज करना या उसका इस्तेमाल करना, मोबाइल का डेटा इस्तेमाल करना सस्ता हो गया है हिंदुस्तान में। खुद सुन लीजिए पहले उनको,
इंटरनेट का डेटा बहुत महंगा था दो हज़ार चौदह के पहले, आज दुनिया का सबसे सस्ता इंटरनेट का डेटा का खर्चा हो रहा है। हर परिवार के पैसे बच रहे हैं।
सुन लिया ना आपने। अब थोड़ा सा दो हज़ार चौदह से पहले का टाइम याद कीजिए। इनकमिंग फ्री हुआ करती थी हिंदुस्तान में उस समय। गरीब बिना कोई पैसा खर्च किए मोबाइल रख सकता था, इस्तेमाल कर सकता था। लेकिन आज क्या हाल है? किसी भी मोबाइल वाले गरीब से पूछ लीजिए, कम से कम दो सौ रुपए का रिचार्ज तो उन्हें करना ही पड़ता है सिर्फ अपने मोबाइल पर इनकमिंग पाने के लिए। भारत में कितने प्रतिशत लोग हैं जो स्मार्टफोन यूज करते हैं और कितने प्रतिशत हैं जो स्मार्टफोन यूज नहीं करते हैं? भारत में मात्र एक तिहाई लोग स्मार्टफोन का इस्तेमाल करते हैं, जबकि आज भी दो तिहाई लोग सिर्फ फीचर फोन का इस्तेमाल करते हैं। स्मार्टफोन उसे बोलते हैं जिसमें इंटरनेट चलता है, फेसबुक चलता है, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी चलता है, इंस्टाग्राम चलता है, और फीचर फोन कीपैड वाला फोन को बोलते हैं जो छोटा वाला फोन होता है। कहने का मतलब है कि जिस सस्ता डेटा का बात मोदी जी कर रहे थे उसे छियासठ प्रतिशत भारतीय तो इस्तेमाल ही नहीं करते हैं।
इन छियासठ प्रतिशत गरीब भारतीयों का इनकमिंग महंगा करके मोदी जी तैंतीस प्रतिशत स्मार्टफोन इस्तेमाल करने वाले अमीरों की बात कर रहे थे Lal Qila से। याद रखिएगा, दो हज़ार चौदह से पहले इनकमिंग फ्री हुआ करती थी हिंदुस्तान में। वैसे एक बात तो है, अब सबको जबरदस्ती डेटा तो दिया जा रहा है। मोदी जी के दोस्त जियो वाले अंबानी जी सबको स्मार्टफोन भी फ्री में दे रहे हैं, सस्ता दे रहे हैं। इसलिए जल्दी जल्दी एक स्मार्टफोन खरीद लीजिए आप भी, और प्रधानमंत्री जी का झूठ से लेकर के उनके मन की बात को सुनिए। लगे रहें, दो हज़ार चौबीस आने वाला है, रैलियों और भाषणों की बौछार होने वाली है। वैसे अब तो विपक्ष भी अपने रंग में आ गया है। सुना है कि एक महीने के भीतर भारत जोड़ो यात्रा का पार्ट टू भी शुरू होने वाला है। भीड़े रहिए, रोज तीन जी बी डेटा इस्तेमाल कीजिए और उसमें से कुछ डेटा हमारे लिए भी रखिए। अगला वीडियो भी सुन लीजिए News Hunters पर, मोदी जी के पांच कल्टी मार मोमेंट पर, उसी लाल किले के प्राचीर से। मिलते हैं, नमस्कार।